हेलो वीवर्स अन्बॉक्सिंग डिया में आप सबका स्वागत है और मैं हुई इम्रान आज मेरे पास जो डिवाइज है वह है रियल्मी सीद्री का 4GB 64GB वेरियन्ट और यहां पे जो कलर है वह फ्रोजन ब्लू कलर में मेरे पास फॉन एवालेबल है और यहां पे ट्वेल प् का यह रियल्मी सीद्री डिवाइज है तो 8000 के हिसाब से बहुत ही खास स्पेसिफिकेशन से इसमें दिया गया है चलिए फटा-फट से इस बॉक्स को अन्बॉक्सिंग करते हैं और जैसे ही अन्बॉक्सिंग करते हैं कुछ इस तरह से प्रोजन ब्लू कलर देखने को मिलत यह दिया गया है और ना ही डिस्प्लेiew फिंगर ब्रीड दिया गया है इस फोन के रेम को लेकर तो इसमें आपको 34 तो इस been सतूरज है dwa बात करें तो इसमें आपको 3 जी भी रहा में 22 उस हैं लेकिन प्राइस यहां पिस प्रीडियट के का डिस्प्लेइए और वाटर ड्रॉप स्किन है एजडी प्लस रिजूलिशन के साथ में यह डिस्प्लेइआ आता है डिवाइस के आपको एजडी प्लस प्लस नहीं मिलेगा और बात करें इस फॉन की बैटरी को लेकर तो इसमें आपको 5000 मिलिया एक हाई के पसेटरी मिलता है लेकिन फास्टरिंग सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा तैन वाट चर्जिंग सपोर्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा विसमें इस फॉन का जो लुक्स डिजाइन विल कॉलिडी है वह आपको कैसा लगा फ्रॉज ब्लू कलर में नी पहाइब यहाँ यूजर इंटर्फियस इस वहBut vraiment का हैmi का खुद का वर्जन वॉन का इस फूर मी बात करें इस फुन के एंडोइड वर्जन यहाँ तैन का इस्तमाल क्या गया है और बाकिस देख सकते हो अक्ठा कोड पसेणिख लगाए मेराने के लिए 70 का और जो performance मिलेगा 3GB RAM 32GB storage या फिर 4GB 64GB Android 10 और बाकी यहाँ पर UI system जो version 1 का इस्तेमाल किया गया है realme का उसके साथ में बड़िया performance आपको देखने को मिलेगा तो gaming के लिए बात करो या फिर वीडियोग्राफी या फिर speed के मामले में फोन काफी बहतर होगा अगर 8000 के डिवाइस के हिसाब से में इस फोन को बाकी फोन से कंपेर कोई हैं कोई भी ऐसा specifications के साथ नहीं आता है तो मेरे ख्यास से 8000 की डिवाइस के हिसाब से यह फॉन बहतरीन है अगर आप इसमें केमरा दो एक होगो तो दिफरेंट ले और भी ज्यादा खुश हो जाओगे यह रहा 5 Megapixel का front camera लेकिन quality जो है बहतरीन है और जो rear camera मिलता है उसमें आपको 12 Plus 2 Megapixel का dual rear camera मिलता है और फोटोग्राफिक के मामले में मैं कहूंगा 8000 की डिवाइस के हिसाब से बहुत अच्छा काम किया गया है इस phone में और display भी बड़ा है यहाँ पे battery भी काफी बड़ा आपको मिल जाता है और यहाँ पे जो आपको processor मिलता है बेडियारे के लिए G70 काफी गजब का performance आपको इस phone में देखने को मिलेगा तो यही है इस phone का first looks और unboxing